तो दोस्तों आज है 19 जनवरी 2024। लगातार दो तीन दिन बाजार में करेक्शन के बाद आज फाइनली मार्केट में एकदम से बाउंस बैक देखने को मिला, जहां पे निफ्टी 50 क्लोजिंग दिया 21,622 पॉइंट पे करीब 0.75% तेजी के साथ। अब सवाल ये उठता कि कल यानी 20 जनवरी को क्या होगा, जानेंगे इस वीडियो में। साथ में share market से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट लेटेस्ट अपडेट जो कि आपके साथ मैं शेयर करूंगा, साथ में ग्लोबल मार्केट का हालचाल, एफएसडीएस का डेटा और मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट कल स्पेशल ट्रेडिंग सेशन में बाजार किस तरह मूव करेगा जानेंगे इस वीडियो में। तो रिक्वेस्ट करूंगा सबको प्लीज वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको मार्केट का थोड़ा टाइमिंग समझा देता हूं क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट है। तो जैसे कि आपको मालूम था कि सैटरडे के दिन एक स्पेशल ट्रेडिंग सेशन रखा गया था अप्रॉक्सीमेटली वही एक डेढ़ घंटा का, बट शाम के वक्त दोस्तों वो चेंज कर दिया। अब देखिए यहाँ पे एकदम लेटेस्ट अपडेट है रात नौ बज के बयालीस मिनट का। Stock market to work full day on Saturday. कल दोस्तों सैटरडे के दिन बाजार जैसे ओपन होता था, मतलब एकदम सुबह में नौ बजे पे और क्लोज हो जाता एकदम साढ़े तीन बजे पे, वैसा ही दोस्तों ओपन रहेगा। बट मंडे के दिन यानी जिस दिन 22 तारीख यानी राम मंदिर उद्घाटन होगा उस दिन दोस्तों बाजार कंप्लीटली क्लोज रहेगा। इसके पीछे रीजन यह है कि महाराष्ट्र गवर्नमेंट में दोस्तों उस दिन पे मतलब 22 तारीख को अपने स्टेट पे कंप्लीटली हॉलीडे डिक्लेयर कर दिया और जिसके चलते ऑब्वियसली बीएसई यानी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज को बंद रखना पड़ेगा। अब देखिए बिना बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के बाजार कैसे ओपन होगा मंडे के दिन, ठीक है। तो इसके पीछे बेसिकली रीजन ये है कि एक्सचेंज ने ये डिसाइड किया कि 20 जनवरी मतलब टुमारो कल फुल डे बाजार ओपन रहेगा, जैसे 9 बजे पे ओपन होता है ओपन हो जाएगा, जैसे कि क्लोज होता है साढ़े तीन बजे पे क्लोज हो जाएगा। बट ट्वेंटी सेकेंड जैन यानी मंडे के दिन कंप्लीटली दोस्तों बाजार क्लोज रहेगा। यानी पहले जो टाइमिंग था कि एक डेढ़ घंटे के लिए स्पेशल ट्रेडिंग सेशन ओपन होगा वो दोस्तों कैंसिल हो चुका है। कल फुल डे बाजार ओपन रहेगा। क्लियर हो चुका है। फिर भी कोई डाउट्स है कमेंट करके जरूर बताना। ओके, अभी हम बात करेंगे मार्केट एनालिस्ट द्वारा क्या स्टेटमेंट दिया, आइए देख लेते हैं कि कल बाजार किस तरह मूव कर सकता है। तो दोस्तों इस टॉपिक को कवर किया एचडीएफसी सिक्योरिटीज द्वारा एक एनालिस्ट ने, इनके अकॉर्डिंग आज निफ्टी 50 जहां पे क्लोजिंग दिया उसके ऊपर बेस करके थोड़ा नीचे की तरफ जाने का चांस है। यहाँ पे क्लियर कट मेंशन भी किया, देखिए सेल ऑन राइज, ठीक है। और कुछ इंपॉर्टेंट लेवल जैसे कि ऊपर की तरफ 21,970 पॉइंट के आसपास यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग जो कि आप बोल सकते हो कि यहाँ पे रेजिस्टेंस मेंशन किया। और नीचे की तरफ सपोर्ट की बात करें इक्कीस हज़ार साढ़े पाँच सौ लेवल के आसपास एक बढ़िया सपोर्ट लेवल भी मेंशन किया। तो दोस्तों ये हो गया इकोनॉमिक टाइम के ऊपर जो एनालिस्ट ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा। अभी हम बात करेंगे मनी कंट्रोल की वेबसाइट के ऊपर जो एक और एनालिस्ट ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखा। देखिए उनके according Nifty form doji pattern, okay, इक्कीस हज़ार साढ़े इक्कीस हज़ार सात सौ क्रूशियल फॉर फर्दर, मतलब अगर ऊपर की तरफ मूव करे तो उस केस में इक्कीस हज़ार सात सौ एक बढ़िया क्रूशियल लेवल हो सकता है, मतलब रेजिस्टेंस मिल सकता है। नीचे की तरफ दो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल मेंशन किया, एक इक्कीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्कीस हज़ार छः सौ और उसके साथ साथ ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस मेंशन किया इक्कीस हज़ार आठ सौ के आसपास। बाकी दोस्तों आपको क्या लगता है कि कल सैटरडे के दिन बाजार किस तरफ मूव करेगा, प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना। दूसरे देखिए एक और एनालिस्ट ने अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू रखा, दीपन मेहता, इनके अकॉर्डिंग एक Expect a deeper correction. इनके अकॉर्डिंग मार्केट और भी नीचे करेक्ट हो सकता है। Not buying anything at this point of time. तो इनके तरफ से एक जो कि स्टेटमेंट दिया है मार्केट के ऊपर बेस करके, ठीक है। अब चलिए अब बात करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपनी IREDA, जिसको मैं लगातार आप लोगों को खरीदारी करने का राय दिया था, आज भी मेरा राय एकदम सेम है। तो दोस्तों आप सभी को मैं रिक्वेस्ट करूंगा, एक तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिए। कल देखिए ट्वेंटी को, मतलब बीस तारीख को IREDA की क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आउट होगा। जब भी जितने बजे कभी भी आउट हुआ तुरंत मैं आपको वीडियो के साथ शेयर कर दूंगा इसी चैनल के ऊपर। तो जिस वजह से आप सभी को मैं रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो फिलहाल देखिए आज जो दस परसेंट की अपर सर्किट देखने को मिला, मैं तो बिल्कुल ही चौंका नहीं, क्योंकि मुझे पहले से ही लग गया था कि ये शेयर भाई मतलब लंबे रेस की घोड़ा है। और शुरुआत देखिए बहुत पहले हो गया था जब लिस्ट हुआ था पचास पचपन में, उसके बाद देखिए शेयर देखते देखते बीच में थोड़ा कंसोलिडेट किया था सौ एक सौ पाँच के आसपास, फिर देखिए लास्ट पाँच दिन पे शेयर कहाँ से कहाँ मूव कर गया। तो अभी के लिए मैं बोलूँगा कि कल इमीडिएटली कोई डिसीजन मत लेना, क्योंकि एक दिन रुक जाइए, कंपनी का रिजल्ट आउट होगा कल, कल कभी भी आउट हो सकता है, उसके ऊपर बेस्ड करके I think आपको डिसीजन लेना चाहिए। और सबसे अच्छी बात यह है कि आज की डेट पे ना केवल शेयर में तेज़ी था बल्कि शेयर में ह्यूज डिलीवरी भी देखने को मिला। जैसे कि आप देख सकते हो वॉल्यूम था ग्यारह करोड़ के ऊपर जो कि इंक्रीज हुआ, और डिलीवरी रेट देखिए thirty five point eight nine percent यानी अप्रॉक्सीमेटली थर्टी सिक्स परसेंट के आसपास। और उसके साथ साथ कल के लिए मतलब सैटरडे के लिए लगभग दस लाख के ऊपर शेयर अभी से ही ये मॉडल लग चुका है, वही बाइंग साइड में। तो मे बी कल भी दोस्तों शेयर में तेजी हो सकता है। अब देखिए अपर सर्किट लगेगा या नहीं लगेगा वो तो बात की बात है, बट कल भी मे बी मेरे अकॉर्डिंग इसमें तेजी होना चाहिए, ठीक है। अब दोस्तों हम बात करेंगे ग्लोबल मार्केट। तो देखिए यूएस मार्केट कुछ टाइम पहले ओपन हुआ, अभी जो मैं आपको शेयर कर रहा हूँ तो अभी यूएस मार्केट में समय हुआ है बारह बज के पाँच मिनट। डाउ जोन्स की बात करें zero point three six percent अभी फिलहाल ऊपर पहुंच चुका है। नैस्डैक कंपोजिट की बात करें at the same time zero point six five percent ऊपर पहुंच चुका है, मतलब जहां पे डाउ जोन्स और नैस्डैक दोनों ही टॉप इंडेक्स थोड़ा पॉजिटिव में ट्रेड कर, बहुत अच्छी बात है। दस साल की बॉन्ड डील में थोड़ा सा हमें इंक्रीज देखने को मिला, बट स्टिल मैं बोलूंगा कि थोड़ा सा हाई लेवल पे पहुंच चुका है। जैसे कि आप देख सकते हैं जो चार्ट पैटर्न है, ध्यान से देखना, ये लास्ट एक हफ्ते का चार्ट पैटर्न है, एक हफ्ते पे काफ़ी इंक्रीज देखने को मिला, ठीक है। ये बिल्कुल ही अच्छी बात नहीं है इक्विटी मार्केट के लिए। बाकी बात करें ब्रेंट क्रूड के अंदर थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिला। विप्रो लिमिटेड एडीआर वर्जन की बात करें, यहाँ पे भी ऑलमोस्ट आधा आधा परसेंट के आसपास correction. Infosys limited ADR version की बात करें आधा परसेंट के आसपास तेजी, मतलब जहाँ पे विप्रो में करेक्शन हुआ आधा परसेंट का, वही अगर हम बात करें Infosys के एडीआर वर्जन में आधा परसेंट की तेजी। बाकी बात करें H D F C bank limited की एडीआर वर्जन, ये बिल्कुल ही अच्छी बात नहीं है, one point nine one percent फिर से करेक्शन हुआ है। और दूसरी मैं बोलूँगा नेगेटिव पार्ट ये भी है कि जैसे कि आपको मालूम है कि आज की डेट पे इंडिया की largest individual company Reliance industry की रिजल्ट आउट हुआ, और इसका जो जीडीआर वर्जन है, मेरे बात को अच्छे से सुनना, जीडीआर वर्जन मतलब जो यूके के अंदर लिस्ट है रिलायंस इंडस्ट्री, ठीक है, वहाँ पे इंस्टेंट इंपैक्ट देखने को मिला और करीब करीब डेढ़ परसेंट नीचे आके क्लोजिंग दिया। तो देखिए कल ये जो दो कंपनी है ना जिसमें ह्यूज वेटेज है, रिलायंस इंडस्ट्री में अप्रॉक्सीमेटली नौ परसेंट का वेटेज है और H D F C bank की शेयर में ऑलमोस्ट तेरह साढ़े तेरह परसेंट की वेटेज है। ये दोनों मिला के अप्रॉक्सीमेटली बाईस परसेंट के आसपास वेटेज कैरी करते हैं निफ्टी का।
तो ये दोनों कंपनी अगर दोस्तों कुछ इधर से उधर कर दिया ना, पूरा मार्केट मतलब इधर उधर हो जाएगा। मेरे बात को ऑब्जर्व करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि H D F C bank के एडीआर में आप देख सकते हो अभी इमीडिएट बात करें 1.91% ड्रॉप हुआ है और रिलायंस इंडस्ट्री की जो रिजल्ट आउट है उसके ऊपर कल आपको रिएक्ट देखने को मिलेगा, बट फिलहाल जीडीआर में 1.51% ड्रॉप हुआ है। खैर इसके ऊपर हम बात करेंगे नेक्स्ट मतलब आगे वीडियो में, बट फिलहाल बात करें गिफ्ट निफ्टी, जैसे कि आप देख सकते हो अपडेट मैं आपके साथ शेयर करूँ दस बज के चौबीस मिनट का अभी चल रहा है इक्कीस हज़ार छः सौ पचपन पॉइंट पर। तो आपको देख के नहीं लगेगा कि यहाँ पे क्यों थोड़ा सा ड्रॉप हुआ है, इसके पीछे रीज़न दोस्तों यही है, ये जो रिलायंस इंडस्ट्री का रिजल्ट आउट हुआ ना इसमें ड्रॉप हुआ है और साथ साथ H D F C bank की जो एडीआर वर्जन है यहाँ पे ड्रॉप हुआ है, जिसके कारण गिफ्ट निफ्टी मतलब यूएस मार्केट पॉजिटिव होने के बावजूद भी आप देख सकते हो कि गिफ्ट निफ्टी में कोई बहुत बड़ा तेजी देखने को नहीं मिला, इसके पीछे रीज़न यही है। अब बात करेंगे देखिए एफ एस डी एस का डेटा, बट शुरू करने से पहले अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करना, साथ में प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज़ पाने के लिए। तो आज एफ एस द्वारा फिर से हमें सेलिंग देखने को मिला, बट ज़्यादा नहीं, लास्ट दो दिन से थोड़ा कम, तीन हज़ार छः सौ उन्नबे करोड़ के आसपास टोटल एफ एस ने सेल किया और डी एस ने टोटल आज परचेस किया दो हज़ार छः सौ अड़तीस करोड़ के आसपास शेयर। तो मतलब ये हो गया आपका डी एस का बाइंग और ये हो गया आपका एफ एस का सेलिंग। अब चलिए हम बात करेंगे इसराइल और हमास वार। तो बेसिकली वहाँ पे कुछ भी इंपॉर्टेंट अपडेट्स अभी तक तो नहीं निकल के आ रहा है, बट लास्ट डे हमने देखा कि टी ए थर्टी फाइव जो कि इसराइली टॉप इंडेक्स है वहाँ पे ऑलमोस्ट 1.90% ऊपर आके क्लोजिंग दिया था। खैर अभी हम बात करेंगे, सारे न्यूज़ तो हमने कवर कर लिया और टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से चलिए थोड़ा देख लेते हैं कि कल बाजार किस तरह मूव कर सकता है। ओपन कर लिया निफ्टी फिफ्टी की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न। तो देखिए कल सुबह सुबह आपको कुछ भी नहीं देखना है, ना डॉ जोन्स देखना है ना नैस्डैक देखना है। जैसे कि मैं आपको लास्ट दो तीन दिन से बोला था कि नैस्डैक और डॉ जोन्स को देखिए, बट कल मैं आपको बोलूँगा बस दो शेयर को नजर रखिए। एक हो गया आपका H D F C bank, ये दोनों के ऊपर पूरा डिपेंड करेगा कल मार्केट, और दूसरा हो गया रिलायंस इंडस्ट्री। ये दोनों भाई साहब जिस तरफ मूव करेगा आप समझ लीजिए कि मार्केट ऑलमोस्ट 70% चांस है उसी की तरफ मूव कर सकता है, ठीक है। तो बाजार ओपन होने के बाद आपको सीधा सीधा एक रिलायंस इंडस्ट्री, दूसरा H D F C bank, इसको ऊपर ट्रैक करना है। अगर ठीक ठाक हो गया तो उस केस में ऊपर मूव कर सकता है, अदरवाइज नीचे की तरफ जाने का चांस है, अदरवाइज बाजार थोड़ा वॉलेटाइल भी होने का चांस है, ठीक है। तो देखिए कैसे भी सिचुएशन हो, मैं आपको थोड़ा कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स बता के रखना चाहता हूँ। जैसे कि ऊपर की तरफ अगर हम बात करें, इमीडिएट जो resistance level as per indicators इक्कीस हज़ार साढ़े सात सौ के आसपास, ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे फोर आवर्स की चार्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग। और एट द सेम टाइम नीचे की तरफ बात करें ऑलमोस्ट इक्कीस हज़ार साढ़े पाँच सौ, ये दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है। ये हो गया आपका सपोर्ट लेवल, ये हो गया आपका निफ्टी की रेजिस्टेंस लेवल। बाकी बात करें बैंक निफ्टी, जैसे कि आज भी हमने देखा बैंक निफ्टी जो है शुरुआती समय पे ऑलमोस्ट छियालीस हज़ार दो सौ पचास के अराउंड पहुंच गया था, जैसे कि आप देख सकते हो चार्ट पैटर्न पे, बट क्लोजिंग दिया एकदम मार्जिनल, वो भी मार्जिनल थोड़ा नेगेटिव में दिया था, ठीक है। तो आई थिंक कि कल बैंक निफ्टी के लिए जो आज रेजिस्टेंस मिला ये बहुत ही क्रूशियल लेवल हो सकता है। और दूसरी बात obviously H D F C bank यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट की रोल प्ले करेगा। ऑब्वियसली हमने अभी हमने देखा क्या एरिया वर्जन में थोड़ा करेक्ट हो चुका है, ठीक है। तो कल जिसमें से मैं बार बार बोल रहा हूँ, दो शेयर को आपको ट्रैक करना है, एक H D F C bank, दूसरा रिलायंस इंडस्ट्री। ये दो शेयर जिस तरह मूव करेगा पॉसिबिलिटी यही रहेगा बाजार उसी तरह मूव करे, बिकॉज इसमें ह्यूज वेटेज है। और आज रिलायंस इंडस्ट्री की क्वार्टर थ्री का रिजल्ट आउट हुआ और उसके बाद जी डी आर वर्जन में थोड़ा करेक्शन हुआ। तो बेसिकली ये कुछ इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स को बेस करके मैं आपको अपडेट दे दिया। बाकी देखिए जो भी होगा आपको मैं अपडेट देता जाऊंगा, चैनल के साथ जुड़े रहिए। बाकी कोई क्वेरीज है कमेंट के थ्रू बताना जरा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो को वाइंड अप करता हूँ। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।